नमस्कार, स्वागत है अपने ही YouTube channel smart education official में। प्यारे साथियों, हम लोग आज के इस वीडियो में हम संस्कृत के मोस्ट इम्पोर्टेंट शब्दार्थ देखेंगे, जो कि आपको अनुवाद बनाने में काफ़ी मदद करेगा। तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। प्रमुख अर्थ सहित शब्दकोश हम लोग चर्चा करेंगे, ठीक है, और जो कि आपको अनुवाद बनाने में काफ़ी संस्कृत में मदद करेगा, ठीक है। इसमें पहला शब्दार्थ है प्यारे साथियों सह। सह का अर्थ होता है वह, यह होता है पुल्लिंग के लिए प्यारे साथियों, ठीक है। उसके बाद है सा। सा का अर्थ होता है प्यारे साथियों वह, और इसका प्रयोग स्त्रीलिंग के लिए होता है, ठीक है, याद रखना है, ठीक है। उसके बाद है अगला है तौ। तौ का अर्थ होता है वे दोनों, याद रखना, तौ मतलब वे दोनों। उसके बाद है प्यारे साथियों ते, और ते का अर्थ होता है वे लोग, ठीक है। उसके बाद है त्वम, और त्वम का अर्थ होता है तुम, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। आगे है युवाम। युवाम का अर्थ होता है प्यारे साथियों तुम दोनों, ठीक है। एकदम ये बेसिक सब जो है, देखिए ये सब जितने भी हम अभी अर्थ बता रहे हैं आपको, ये सब है प्यारे साथियों सर्वनाम शब्द। कैसा शब्द है? सर्वनाम शब्द। और सर्वनाम शब्द का रूप भी चलता है, पता है ना। चलिए आगे देखते हैं। यूयम। यूयम का अर्थ होता है तुम लोग या फिर तुम सब, ठीक है। आगे है अहम, और अहम का अर्थ होता है प्यारे साथियों मैं। अहम का अर्थ क्या होता है? मैं। उसके बाद है अवाम, और अवाम का अर्थ होता है हम दोनों, ठीक है। उसके बाद है वयम, और वयम का अर्थ होता है हम लोग, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। आगे है इदानीम, और इदानीम का अर्थ होता है प्यारे साथियों इस समय, ठीक है। उसके बाद अगला है तदानीम। तदानीम का अर्थ होता है प्यारे साथियों उस समय, याद रखना है। तदानीम मतलब क्या होता है? उस समय। चलिए आगे देखते हैं। अगला है पूरा। पूरा का अर्थ होता है प्राचीन समय में, बहुत ही इंपॉर्टेंट यह शब्दार्थ है। चलिए आगे देखते हैं पश्चात। पश्चात का अर्थ है प्यारे साथियों पीछे। पश्चात का अर्थ क्या होता है? पीछे, याद रखना है। चलिए आगे देखते हैं। उसके बाद है अकस्मात। अकस्मात का अर्थ है प्यारे साथियों अचानक। अकस्मात का अर्थ क्या होता है? अचानक, याद रखना। चलिए आगे आता है प्राक। प्राक का अर्थ होता है पहले। प्राक का अर्थ क्या होता है प्यारे साथियों? पहले, ठीक है। चलिए आगे आता है सर्वतः।
और सर्वथा का अर्थ होता है प्यारे साथियों सभी ओर। सर्वथा का मतलब क्या होता है प्यारे साथियों? सभी ओर, ठीक है। उसके बाद है सर्वत्र, ठीक है। और आपसे पूछेगा सर्वत्र में कौन सा प्रत्यय है, तो याद रखना तरल प्रत्यय है। और तरल प्रत्यय में क्या होता है? लो हलंत लोप होकर शेष प्यारे साथियों त्रो बचता है, ठीक है। तो अगर आपसे पूछे सर्वता में कौन सा प्रत्यय है, सर्वत्र में कौन सा प्रत्यय है, तो आपको तरल मारना है, ठीक है। तो और सर्वत्र का अर्थ क्या होता है? सब जगह, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। उसके बाद है संप्रति, ठीक है। संप्रति का अर्थ होता है प्यारे साथियों इस समय। संप्रति का अर्थ क्या होता है? इस समय। अगला शब्दार्थ है, बहुत इंपॉर्टेंट है प्यारे साथियों, चो। चो मतलब होता है और, चो मतलब और, याद रखना है। उसके बाद है प्यारे साथियों सर्वदा। सर्वदा का अर्थ याद रखना सदा या फिर हमेशा। सर्वदा का अर्थ क्या होता है? सदा या फिर हमेशा। उसके बाद है प्रतिदिनम, और प्रतिदिनम का अर्थ होता है प्यारे साथियों हर रोज, ठीक है। प्रतिदिनम का अर्थ क्या होता है? हर रोज, ठीक है। उसके बाद है प्यारे साथियों स्व। स्व मतलब होता है आने वाला कल, आने वाला कल, ठीक है। उसके बाद है हिया। हिया का अर्थ होता है प्यारे साथियों बीता हुआ कल, ठीक है। हिया मतलब बीता हुआ कल। चलिए आगे देखते हैं। अगला है आपका परसवा, और परसवा का अर्थ होता है प्यारे साथियों परसों, ठीक है। इसका प्रयोग होता है आने वाले कल के लिए, ठीक है, आने वाले समय के लिए, ठीक है। परसवा मतलब क्या होता है? परसों आने वाला, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। अगला है दिवा। दिवा मतलब होता है दिन में। दिवा मतलब क्या होता है? दिन में। चलिए आगे देखते हैं। अगला शब्दार्थ है प्यारे साथियों नक्तम, और नक्तम का अर्थ होता है प्यारे साथियों रात में। नक्तम का अर्थ क्या होता है? रात में। चलिए आगे देखते हैं। अगला आता है आपका सायम। सायम का अर्थ होता है प्यारे साथियों सांझ में, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। अगला है आपका पुनः, और पुनः का अर्थ होता है फिर। पुनः का अर्थ क्या होता है प्यारे साथियों? फिर, याद रखना। चलिए आगे देखते हैं। अगला है आपका ऊपरी। ऊपरी का अर्थ होता है प्यारे साथियों ऊपर। ऊपरी का अर्थ क्या होता है? ऊपर, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। आगे है आपका इस्सत, और इस्सत का अर्थ होता है थोड़ा। इस्सत का अर्थ होता है थोड़ा, ठीक है, याद रखना है। चलिए आगे देखते हैं। अगला है प्यारे साथियों आधा। आधा का अर्थ होता है नीचे। आधा का मतलब नीचे, ठीक है।
आगे देखते हैं, अगला आता है आपका आम। आम का अर्थ होता है हाँ, ठीक है, याद रखना है। हाँ का संस्कृत क्या होता है? आम, ठीक है, आम मोहलंत, ठीक है, आम मतलब हाँ। आगे आता है किंचित, और किंचित का अर्थ होता है प्यारे साथियों थोड़ा। किंचित मतलब थोड़ा, ठीक है। अगला आता है एव। एव का अर्थ होता है प्यारे साथियों ही। एव मतलब ही। अगला आता है अत्र, और अत्र का अर्थ होता है प्यारे साथियों यहाँ। अत्र मतलब यहाँ। उसके बाद है यत्र। यत्र का अर्थ होता है जहाँ, याद रखना। उसके बाद आता है पुरा, और पुरा मतलब होता है आगे, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। अगला है आपका, अगला शब्द आता है प्यारे साथियों, अगला शब्द है तत्र। बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तत्र मतलब होता है आपका, तत्र मतलब होता है प्यारे साथियों वहाँ। तत्र मतलब क्या होता है? वहाँ, ठीक है। अगला है आपका कुत्र। कुत्र का मतलब होता है प्यारे साथियों कहाँ। कुत्र का मतलब कहाँ। चलिए आगे देखते हैं। अगला आता है आपका यदा, और यदा का अर्थ होता है प्यारे साथियों जब। यदा मतलब क्या होता है? जब, ठीक है। आगे देखते हैं, अगला आता है आपका प्यारे साथियों तदा, और तदा का अर्थ होता है तब। तदा मतलब तब, ठीक है। अगला आता है प्यारे साथियों आपका कदा, और कदा का मतलब होता है कब। कदा मतलब कब। चलिए आगे देखते हैं। अगला आता है आपका अद्य, और अद्य का अर्थ होता है प्यारे साथियों आज। अद्य मतलब आज। चलिए आगे आता है आपका यथा, और यथा का अर्थ होता है प्यारे साथियों जैसे। यथा मतलब जैसे, ठीक है। आगे आता है आपका तथा। तथा मतलब होता है प्यारे साथियों वैसे। तथा मतलब वैसे। आगे आता है अपि, बहुत इंपॉर्टेंट शब्द है संस्कृत का अपि, और इसका अर्थ होता है भी। अपि मतलब भी, याद रखना। चलिए आगे आता है आपका अथवा, और अथवा का अर्थ होता है प्यारे साथियों या। अथवा का अर्थ क्या होता है? या, बढ़िया से याद रखो। चलिए आगे देखते हैं। अगला आता है आपका कथम, और कथम का अर्थ होता है प्यारे साथियों किस तरह या क्यों। किस तरह या फिर क्यों। अगला आता है आपका प्यारे साथियों किम, और किम का अर्थ होता है क्या, ठीक है। क्या का संस्कृत क्या होगा? किम। क्या का संस्कृत क्या होगा? किम, याद रखना। चलिए आगे आता है आपका एवं। एवं का अर्थ होता है प्यारे साथियों ऐसा। एवं का अर्थ क्या होता है? ऐसा। आगे आता है आपका नहीं या नो या नौ, ठीक है, नौ।
या नो, सभी का अर्थ होता है प्यारे साथियों नहीं, ठीक है। इस आपको सिंपल रूप से नहीं का अगर संस्कृत लिखना हो सिर्फ नो लिख दीजिएगा, कम चल जाएगा, ठीक है। आगे आता है प्यारे साथियों किम, ठीक है, और किम का अर्थ होता है क्या, किम का अर्थ होता है क्या, याद रखना। आगे आता है तावत, और तावत का अर्थ होता है प्यारे साथियों तब तक, तावत का अर्थ क्या होता है? तब तक। चलिए आगे आता है आपका यावत, और यावत का अर्थ होता है प्यारे साथियों जब तक, और यावत का अर्थ क्या होता है? जब तक। चलिए आगे आता है आपका अतः, और अतः का अर्थ होता है इसलिए, अतः मतलब क्या होता है प्यारे साथियों? इसलिए। आगे आता है आपका कुतः, और कुतः का अर्थ होता है कहाँ से, कुतः मतलब कहाँ से। चलिए आगे देखते हैं, अगला आता है आपका पृथक, पृथक का अर्थ होता है प्यारे साथियों अलग, पृथक मतलब क्या होता है? अलग होना, ठीक है। आगे आता है प्यारे साथियों शीघ्रम, और शीघ्रम का अर्थ होता है जल्द, शीघ्रम मतलब जल्द। चलिए आगे आता है आपका मिथ्या, और मिथ्या का अर्थ होता है झूठ, मिथ्या का अर्थ क्या होता है? झूठ। चलिए आगे देखते हैं, आ, आगे आता है प्यारे साथियों आपका तुस्नीम, और तुस्नीम का अर्थ होता है चुपचाप, तुस्नीम मतलब चुपचाप। चलिए आगे आता है वाह, वाह कर वाह, ठीक है, और वाह का अर्थ होता है अथवा या फिर या, अथवा या फिर या। चलिए आगे देखते हैं, आगे आता है प्यारे साथियों मंदम मंदम, और मंदम मंदम का अर्थ होता है धीरे धीरे। चलिए आगे आता है क्रमशः, क्रमशः मतलब होता है प्यारे साथियों क्रम से। आगे आता है माँ, ठीक है, माँ, माँ कर माँ मतलब होता है मत। चलिए आगे आता है सह, सह मतलब होता है साथ। आगे है यत, यत मतलब होता है प्यारे साथियों की। उसके बाद है अतीव, और अतीव का अर्थ होता है बहुत या फिर अत्यंत, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अतीव का अर्थ क्या होता है प्यारे साथियों? बहुत या फिर अत्यंत, याद रखना। चलिए आगे आता है आपका प्यारे साथियों इव, इव का अर्थ होता है समान, ठीक है, समान का संस्कृत क्या होता है? इव, ठीक है। परिता का अर्थ होता है प्यारे साथियों चारों ओर, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आगे आता है तरही, ठीक है, और तरही का अर्थ होता है तो, बहुत ही बेसिक सा है यह वर्ड। चलिए आगे देखते हैं, अगला आता है तीव्रम, इसका अर्थ होता है तेज। उसके बाद है प्रति, मतलब होता है और, ठीक है। उसके बाद आता है यद्यपि, और यद्यपि का अर्थ होता है प्यारे साथियों हालांकि, याद रखना। चलिए आगे देखते हैं, अगला आता है आपका सतत, और इसका अर्थ होता है लगातार। उसके बाद है उभयता, और उभयता का अर्थ होता है प्यारे साथियों दोनों ओर, ठीक है। तो हमने मोस्ट इम्पोर्टेंट आपको शब्द का अर्थ बताए। I hope यह वीडियो आपको पसंद आया होगा, और पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ठीक है। और मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।